नमस्कार सारे मित्रों को। आज हम गमला तैयार करेंगे कि अभी हम समर सीजन में गमले में गमले की तैयारी कैसे करें कि हमारे जो plant है वो सरवाइव अच्छा करे, वो plant जो है वो डेड ना हो, कोई भी पौधा जो है मरे नहीं, क्योंकि गर्मी में अक्सर ओवर वाटरिंग की वजह से या तेज़ धूप की वजह से पौधे हमारा ख़राब हो जाता है। तो हम गमले की तैयारी करेंगे अच्छा सॉइल मिक्स के साथ अच्छा फर्टिलाइज़र यूज़ करेंगे। देखिए मैंने कुछ सामग्री लिया है इसमें। देखिए इससे पहले मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया था जिसमें आपसे चर्चा किया था कि ये जो फ्रूट कैरेट है, वेजिटेबल कैरेट, फ्रूट कैरेट, ये हमें किस तरह से पड़ता है, सस्ता कौन सा पड़ता है और उसमें कौन कौन से पौधे आप लगा सकते हैं, कौन कौन से वेजिटेबल, कौन कौन से फ्रूट plant और कौन कौन से फ्लावर plant लगा सकते हैं। तो अक्सर हम लोग ये कैरेट में जो है ये फ्रूट plant या वेजिटेबल plant लगाते हैं। ग्रो बैग में भी आप तीनों चीज़ लगा सकते हैं, फ्रूट plant, वेजिटेबल plant और फ्लावर plant भी लगाते हैं बहुत से लोग। तो ये कई साइज़ों में आता है ये, तो साइज़ के हिसाब से आपके पौधे के हिसाब से आप वो लगा सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर जो फ्लावर है हम गमले में ही उसको ग्रो करते हैं। तो गमला देखिए एक प्लास्टिक का आता है, एक सीमेंट का आता है और मिट्टी के गमला तो मिलता नहीं है। मिट्टी के गमला आपके मटका ज़रूर मिल जाता है, छोटे मटके में भी उसको लगा सकते हैं। मिट्टी में बहुत ही सबसे अच्छा मिट्टी रहता है। उसके बाद सीमेंट का, उसके बाद जो प्लास्टिक के गमले, प्लास्ट प्लास्टिक के गमले में लगाने के बाद हम इसे कोशिश करते हैं कि ये सेमी शेड में रहे या अगर प्रॉपर धूप में हो तो हम ग्रीन नेट का यूज़ कर सकते हैं अभी के लिए। समर सीजन में हम लोग बहुत ही कम plant लाते हैं, लेकिन मन नहीं मानता कभी-कभी। कभी रोड साइड में कुछ plant वगैरह दिख जाता है तो हम उसको उठा के ले आते हैं। और आप जो भी लाए हैं तो उनसे पूछ के लाइएगा कि ऐसे कौन-कौन से plant है जो अभी समर में अच्छा चल सकता है। जनवरी फरवरी मार्च में खूब पौधे लाए होंगे, अच्छा सरवाइव किया होगा। तो मैंने एक plant लाया होगा, देखिए ये plant जो दिख रहा है इसमें फ्लावर आया हुआ है। तो इसकी हम रिपोर्टिंग करेंगे और गमले की मिट्टी ऐसे तैयार करेंगे कि ये पौधा जो है अच्छा सरवाइव करे, ये ख़राब नहीं हो। तो देखिए जब भी आप कोई भी पौधा लाते हैं, पौधा लाने के बाद उसको अच्छे से कोई भी साफ पानी से उसको बहुत अच्छे से धो दीजिएगा। वो अच्छे तरह से साफ कर देंगे तो उसमें क्या होता है, कोई फंगस बैक्टीरिया अगर लगा होगा तो वो निकल जाएगा। और साफ करने के बाद क्या करिएगा, इसमें कोई भी आपके पास लिक्विड पेस्टिसाइड हो या आपके पास नीम ऑयल वगैरह हो तो नीम ऑयल में दो एम एल नीम ऑयल लीजिए और एक लीटर पानी में मिला के नीम ऑयल से भी आप इसको अच्छे से थोड़ा सा इसको स्प्रे कर दीजिए हल्का सा। तो क्या होगा कि इसमें फंगस बैक्टीरिया जो लग के आती है, क्योंकि ये कई तरह से पौधे के बीच में रहता है तो वो ख़राब नहीं होता है, फंगस वगैरह नहीं लगता। आगे के सेफ्टी के लिए हम इस तरह से करेंगे और अच्छा थोड़ा सा वाटरिंग करके इसमें पानी डाल दीजिए, देख लीजिए इसको हाथ से दबा के, इस तरह से दबा के देख लीजिएगा। अगर बहुत हार्ड लग रहा हो तो समझ जाइए इसमें पानी की कमी है। तो थोड़ा सा अगर हार्ड लग रहा हो तो थोड़ा सा पानी डाल के आप कहीं पे भी सेमी शेड वगैरह में कहीं रख दीजिए, इसमें तेज हवा नहीं लगे, गर्मी नहीं लगे, ऐसे जगह मत रखिए। आप ग्रीन नेट के नीचे रख रहे हैं और वहाँ जो लू टाइप का चल रहा हो, गर्म हवा चल रहा हो, तो ये पौधा अच्छा सरवाइव नहीं करता है। तो थोड़ा सा दो तीन दिन के लिए आप कहीं पे भी सेमी शेड में घर के अंदर भी रख सकते हैं, जहाँ प्रॉपर लाइट आ रहा हो तो वहाँ रख दीजिए दो तीन दिन के लिए। उसके बाद आप इसकी रिपोर्ट कीजिए। तो चलिए इसमें रिपोर्ट करने के लिए हमने क्या क्या लिया है अच्छा बेल्डन बनाने के लिए। पहले तो हमें चाहिए गमला, कोई भी अलग अलग पौधे के साइज़ के छोटे पौधे के हिसाब से छोटे गमला लेंगे और बड़े प्लांट है तो उसके लिए अच्छे बड़े गमला लेंगे। और बाद में अगर हमें रिपोर्ट भी करना होगा तो उस हिसाब से गमला हम चेंज करते रहेंगे। हम चाहे तो ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं। ये देखिए, ये खरीदा हुआ ग्रो बैग इस टाइप के जो आता है, ये रेड कलर अंदर रहता है, ये डबल लेयर का रहता है और ये सब अच्छा रहता है। ये ये बारह बाई बारह का ग्रो बैग है, मैंने साठ रुपये में लिया था, तो आप देख के लीजिएगा, ये साठ के आसपास हो तो वही लीजिएगा। ये नौ इंच का ग्रो बैग है, ये ये भी मैंने साठ में लिया था, लेकिन ये अलग मेरा लेना हुआ था, ये थोड़ा एक दर्जन लिया था तो मुझे साठ रुपये लिया है। ये सिंगल लिया था तो ये साठ रुपये लिया था। तो ये वाइट कलर के जो ग्रो बैग होता है उसकी तुलना में ये अच्छा चलता है, ये रेड वाले। और इस तरह से देखिए अब हैंडमेड ग्रो बैग भी बना सकते हैं, कोई भी आटे की बोरी हो, चावल की बोरी हो, तो उसको भी आप खोल के, नीचे से खोल के बांध के फिर उसको उस ग्रो बैग टाइप का बना सकते हैं। ये फ्री में पड़ जाएगा आपको इस टाइप के। देखिए इसके तला भी वो सेम ऐसे ही है ग्रो बैग जो इसमें है। ये भी जितने दिन चलेगा, ये हमारे ये जो बैग है उतना दिन चलता है। लुक में थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, लेकिन चलता अच्छा है ये। ये भी चार पाँच साल चल जाता है। और ये ग्रो बैग जो है आपकी ये वाली तो सात आठ साल आराम से चल जाता है। कैरेट भी लेंगे तो आपको दस बारह साल आराम से चल जाती है। ये पॉट भी चल जाती है, अगर धूप ज़्यादा ना लगे तो ये पॉट भी बहुत दिन तक के चलता है। अगर आप सेमी शेड में रखते हैं, इंडोर में रखते हैं तो ये दस बारह साल आराम से चल जाता है ये प्लांटर जो है पॉट। देखिए गर्मी हो बरसात हो जो भी हो, जो हम पॉट लेंगे तो उसकी जो ड्रेनेज होल है वो बहुत अच्छा होना चाहिए ताकि इसमें पानी नहीं रुके। ज़्यादातर पौधे क्या होता है ओवर वाटरिंग की वजह से वो जल्दी ख़राब हो जाता है। अब ओवर वाटरिंग कर देंगे, उसमें अगर पानी रहेगा तो उसमें फंगस जल्दी लगता है और फंगस जल्दी लगने के बाद वो जो हमारे पौधा है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसमें वाटरिंग का विशेष ध्यान रखेंगे। और देखिए इसमें इसमें क्या करते हैं हम लोग कि ये आप होल बनाने के बाद हम क्या करते हैं उसमें इस तरह से ये डाल देते हैं, जो मटके की वगैरह हो ये सब डाल देते हैं। आप कुछ लोग पत्थर के टुकड़े या ईंटे के टुकड़े भी डाल देते हैं। जैसे इस तरह से डालने के बाद आप क्या करते हैं, इस तरह से जो कॉयर होती है, कोकोनट कॉयर, नारियल के छिलके, उसको भी डाल देते हैं। तो डालने के बाद आप एक काम ज़रूर कीजिएगा कि उसमें ये जो रिवर सेंट है ये कम से कम एक इंच इसमें ज़रूर डालिएगा इस पॉट में। एक इंच रिवर सेंट भर दीजिएगा तो आपकी ये जो पॉट है ये कभी भी मिट्टी से बंद नहीं होगा, चोक नहीं होगा और आपके जो plant है वो वेल्डन मिट्टी, आपके जो मिट्टी है वो बहुत ही वेल्डन मिट्टी बनेगी और इसमें ओवर वाटरिंग भी अगर आप कर देते हैं तो वो सारे पानी वो निकल जाएगा। तो इस तरह से ये आप कॉयर डालने के बाद या कपड़े डालते जो कुछ भी डालते हैं अब इसमें, तो रिवर सैंड जो है ये कम से कम एक इंच इतनी मोटी उसकी परत इसके ऊपर डाल दीजिएगा तो कभी भी ये गमला जो है ये गमला चोक नहीं होगा आपके। गमली गर्मियों में, समर में ये पॉट पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए हमने क्या क्या सामान लीजिए देखिए। ये हमने लिए गार्डन सॉइल, ये मैं 50 परसेंट गार्डन सॉइल का यूज़ करूँगा। आप गार्डन सॉइल जो है 50 परसेंट यूज बिल्कुल कीजिए। उसमें गार्डन सॉइल कम हो जाए तो पौधे अच्छा सर्वाइव नहीं करता, आप दूसरे चीज़ों से भर देंगे तो उतना अच्छा सर्वाइव नहीं करता, इसलिए 50 परसेंट गार्डन सॉइल लीजिए। ये देखिए मैंने लिया है इसमें कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट जो मैं घर पे तैयार करता हूँ। आप काउडंग मैन्योर भी ले सकते हैं। तो काउडंग मैन्योर जितना पुराना होता है उतना अच्छा होता है। और मैंने घर का बनाया हुआ वर्मी कंपोस्ट लिया है, ये मैं 25 परसेंट इसके लूँगा। ये आप अगर काउडंग मैन्योर लेते हैं तो वो 30 परसेंट ले लीजिए, उसके कम से कम आधा तो ज़रूर लीजिए। जितना आप मिट्टी यूज़ करते हैं, जितना सॉइल यूज़ करते हैं उसके आधा तो बिल्कुल आप कंपोस्ट लीजिए, इससे आपका पौधा बहुत अच्छा चलेगा। और उसके साथ में मैंने लिया है थोड़ा सा कोकोपीट, ये मैं 10 से 15 परसेंट यूज़ करूँगा। ये भी वेल्डन होता है पॉट हमारा, और साथ में ये पानी को भी होल्ड करके रखता है। जब आप अगर कोकोपीट का यूज़ करते हैं तो उसमें सब्जियां बहुत अच्छा उगता है। सब्जियों के लिए आप बिल्कुल कोकोपीट का यूज़ कीजिएगा। मैंने लिया थोड़ा सा रिवर सैंड, ये मैं 10 परसेंट रिवर सैंड के यूज़ करूँगा। यहाँ लिया मैंने थोड़ा सा राइस हस्क, लेकिन राइस हस्क मैं बहुत कम यूज़ करूँगा, छोटे पॉट के लिए बिल्कुल नहीं करूँगा। ये जो छोटे पॉट है इसके लिए नहीं करूँगा। राइस हस्क का प्रयोग आप हमें हमेशा बड़े पॉट में कीजिए, इस तरह से कंटेनर हो या कैरेट हो उसमें कीजिए, या ग्रो बैग हो उसको फिलअप करने के लिए कीजिए। ये राइस हस्क जो है वो जल्दी डाइल्यूट नहीं होता है, बहुत टाइम लगता है, और ये पौधे के लिए इसकी जो जड़ें हैं वो अच्छा सर्वाइव नहीं करता है राइस हस्क में। ये अगर अच्छा गल गया होता है, आप घर पे लाके इसको पानी डाल के इसको गला लीजिए, तब उसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इस, इस तरह से राइस हस्क पौधे के लिए अच्छा नहीं होता है। साथ में लिया है देखिए मैं यहाँ गार्डन का कुछ पत्ती है, गार्डन मतलब पार्क का लिया है, हमारे खुद के गार्डन से नहीं लिया है, पार्क से मैंने इकट्ठा करके लाया था। वो पत्तियों से मैं इसको फिलअप कर दूँगा अच्छे से ये, और आगे जाके ये खाद का रूप लेगा। आप अपने गार्डन जो है, आप टेरेस गार्डन हो या बालकनी गार्डन हो, उसमें से अगर पत्ते निकलता है तो उसको सुखा लीजिए। किचन वेस्ट भी हो तो आप भी उसको भी सुखा लीजिए, सुखा के ही डालेंगे। कोई भी चीज़ जो है आप गीला नहीं डालेंगे, गीले में आपके फंगस जल्दी लगता है। कई लोग केले के छिलके काट के ही डाल देते हैं, लेकिन वो मेरे मत में वो अच्छा नहीं है। केले का हो या सब्जियां हो, के पौधे को बचाना हो, वेजिटेबल हो, फ्रूट हो या फ्लावर प्लांट हो, तो उसमें गीला चीज़ बिल्कुल मत डालिए। गीला अगर उसके यूज़ करेंगे तो वो आपके पौधे के लिए नुकसानदायक होगा, फंगस जल्दी लगता है, पौधे जल्दी ख़राब होता है। इसके साथ साथ मैंने कुछ सामान लिया है। देखिए ये कुछ चौक लिया है, ये कुछ कील लिया है। ये आप तो जानते हैं हल्दी, हल्दी का यूज़ भी जानते हैं। ये दोनों के बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा कि इसकी क्या यूज़ है, परमानेंट यूज़ होगी ये दोनों चीज़ें का, वो मैं आपके साथ जैसे जैसे ये आगे बढ़ते जाऊंगा उससे वैसे वैसे आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ देखिए मैंने कुछ फर्टिलाइज़र लिया है। ये फर्टिलाइज़र सारे यूज़ करूंगा, जो जो फर्टिलाइज़र की मुझे अभी आवश्यकता है एक प्लांट को रिपोर्ट करने के लिए, वो उसकी बात आपसे करूंगा। उसके बाद हम एक महीने के बाद जो फर्टिलाइज़र देंगे वो भी मैं आपसे चर्चा करूंगा, इसमें से कौन-कौन से फर्टिलाइज़र हमें देना है और कौन-कौन से नहीं देना है, कब देना है, इसके बारे में मैं आपसे विस्तृत में चर्चा करूंगा। तो चलिए हम ये जो सारे चीज़ें हैं एक साइड करके हम मिट्टी तैयार कर लेते हैं। देखिए इस पॉट का मैं यूज़ कर रहा हूँ। इस पॉट में कुछ नारियल कोयर वगैरह डाल दिया है उसमें, और उसमें सैंड भी डाल दिया है, और उसमें मैं कुछ फिलअप करूँगा आपके ये पार्क से लाया हुआ या गार्डन से जो लीफ है, अलग-अलग अलग-अलग ट्री के लीव्स लाते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। उसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत अधिक मिलती है। देखिए ये फली होती है, कई पौधे में आता है इस टाइप के फली। ये अगर आप अपने पॉटिंग मिक्स में यूज़ करेंगे तो इसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है। तो आपको यूरिया या एनपीके इस टाइप उसकी यूज़ करने, केमिकल फर्टिलाइज़र की यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। उन्नीस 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 बीस बारह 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 इकसठ ये सब आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर आप इस तरह से फली इसमें डाल देते हैं या हरे जो मटर के छिलके वगैरह भी डाल देंगे तो उसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत अधिक होती है, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा पौधा अच्छे सर्वाइव करेगा। कई लोग केमिकल की यूज़ करते हैं आवश्यकता के अनुसार, तो वो उसमें भी एनपीके वगैरह यूज़ करते हैं, तो उसमें ना जो नाइट्रोजन प्राप्त होता है ये इसमें भी मिल जाती है। चाय पत्ती में भी नाइट्रोजन आपको मिल जाता है, पोटेशियम वगैरह आलू के छिलके भी, भी मिल जाता है आपको, तो आप उसकी भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसको इसमें फिलअप कर देते हैं।
देखिए मैंने इसके वन थर्ड जो है वो खाली रखा है और तीन भाग मैंने फिलअप कर दिया है। ये धीरे धीरे डाइल्यूट होता जाएगा और धीरे धीरे ये बैठता जाएगा नीचे। तो ये हमने थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लिया है और इसमें जब मिट्टी डालेंगे तो वो नीचे हो जाएगा और ये जब डिकम्पोस्ट हो जाएगा तो ये आपके बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र तैयार होगा और ये लंबे समय तक आपको फर्टिलाइज़र देने की आवश्यकता नहीं होगी। अगर आप ज़्यादा मात्रा में है, हमें दूसरी खाद देने की उस समय ज़रूरत नहीं पड़ता। आप देख, जब भी खाद दे तो पौधे की स्थिति को ज़रूर देखिए कि पौधे की ग्रोथ कैसी है। अगर ग्रोथ अच्छी है तो वो आपको एक्स्ट्रा खाद देने की आवश्यकता नहीं है। इसमें मैंने थोड़ा सा मिला दिया, मेरे पास ये रखा हुआ है नीम की पत्तियाँ, इसमें नीम की पत्तियाँ मिला देंगे तो ये अच्छा काम करता है। ये पत्तियाँ भी इन पत्तियों के साथ में मिलके इसमें फंगस नहीं लगता, क्योंकि पत्तियाँ जब गीली हो जाएगी तो उसमें फंगस लगने की संभावना हो सकती है। तो थोड़ा सा नीम की पत्तियाँ डाल देंगे तो, तो एंटी फंगस का भी काम करेगा। आप इसमें भी नाइट्रोजन की मात्रा, फास्फोरस, पोटेशियम की मात्रा भी अच्छा मिलता है। नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा मिलता है इसमें, नीम की खली में, नीम की पत्तियों में। तो हमने इसको ये डाल दिया है। अब हम तैयारी कर लेते हैं। बेल्डन मिट्टी बनाने के लिए हमें चाहिए मिट्टी। मिट्टी में बहुत सारे पोषक तत्व मिलता है जो आप सब भी जानते हैं। तो मिट्टी को हम तैयारी शुरू कर देते हैं। मिट्टी में हम मिला देते हैं थोड़ा सा कोकोपीट। कोकोपीट बेल्डन के साथ साथ पानी को भी अच्छा होल्ड करके रखता है। इससे भी पौधे में कई खनिज पदार्थ पाया जाता है जो हमारे पौधे के लिए अच्छा रहता है। तो इसमें हमने को, कोकोपीट मिला दिया है दस परसेंट का। एक गमले के हिसाब से हम तैयारी कर रहे हैं तो उस हिसाब से हम सामग्री मिला रहे हैं। इसमें मिला देंगे हम थोड़ा सा पाँच परसेंट से दस परसेंट तक आप मिला सकते हैं। रिवर सैंड, रिवर सैंड जब भी मिलाते हैं तो देखिएगा रिवर सैंड कम से कम मीडियम साइज़ के हो, एकदम बारीक नहीं होना चाहिए। बारीक तो मीडियम साइज़ का होता है तो वो सबसे अच्छा काम करता है। इसमें मिला देंगे हम थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा राइस हस्क मिला सकते हैं और नहीं मिलाए तो कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इसमें अभी ये जो फ्लावर प्लांट के लिए तैयार कर रहा हूँ, इसलिए मैं अभी राइस हस्क नहीं मिला रहा हूँ। वेजिटेबल के लिए अच्छा फ़ायदा करता है। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा। कई बार लोग कैल्शियम की पूर्ति के लिए जो अंडे की जो छिलके है उसकी पाउडर यूज़ करते हैं। कुछ लोग वो छिलके ही डाल देते हैं, लेकिन देखिए ये छिलका जो है ये गलता नहीं है, सालों साल तक के गलता नहीं है। तो आप अगर इस पोटिंग मिक्स में मिला देते हैं वो छिलके को, अंडे के छिलके को, तो इसको पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम मिल जाता है, लंबे समय तक सर्वाइव करता है। तो इससे पत्तियाँ पीला नहीं पड़ता है, फ्रूट फ्लावर भी अच्छा आता है। तो आप चाहे तो थोड़ा सा ये आपके पास अगर रखा हो तो मिला सकते हैं, नहीं नहीं है तो आप इसकी जगह पे दूसरे सामान यूज़ कर सकते हैं कैल्शियम के लिए। वो भी मैं आपसे शेयर करूँगा। देखिए मेरे पास ये ऑनियन पिल्स रखे हैं, और ये मैं इसके साथ पोटिंग मिक्स में नहीं मिला रहा हूँ, इसको बहुत से लोग मिलाते हैं, इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र आप बना सकते हैं, ये बनाना पिल्स का रखा है, इसकी बना सकते हैं। तो इसकी आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के ज़रूर डालिएगा पौधे के लिए, वो अच्छा ग्रोथ करता है। देखिए ये फंगी साइड में मैं उसके लिए हमने नीम की पत्तियाँ भी डाल दिया है, नीम के पाउडर भी डाल देंगे और उसमें थोड़ा सा राख का यूज़ करेंगे। ये हमारे पास राख रखा हुआ है, इसमें भी एंटी फंगस का काम करता है, साथ में कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम बहुत से सारे तत्व जो है पौधे को देता है। क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न है इसलिए आप ज़्यादा मत कीजिए, 10 से 20 ग्राम इसके राख का यूज़ कर दीजिए। हमने नीम खली का भी यूज़ किए है, नीम खली पाउडर का। देखिए ये मेरे पास रखा है सांप का फंगिसाइड, ये मैं यूज़ नहीं करता हूँ, ये मैंने शुरू में लेके आया था, लेकिन ये बहुत ही हार्ड होता है और ये उस समय में आप यूज़ कर सकते हैं जब आपको लगता है कि पौधे के, की डेथ होने ही वाली है, मरने की स्थिति में है और उसमें फंगस लगा हुआ है, तो वो पानी से आप समझ जाएंगे कि ओवर वाटरिंग की वजह से हुआ है। उस समय आप इसकी यूज़ कर सकते हैं। ये तत्काल काम करता है और इसकी लिक्विड फर्टिलाइज़र कभी भी पौधे में मत डालिएगा साफ फंगिसाइड का। लिक्विड फर्टिलाइज़र जब आप डालते हैं, ज़्यादा मात्रा में डालते हैं, तो ये जड़ को भी नुकसान करता है और अगर आप इससे स्प्रे करेंगे पत्तियों पे तो ये आपकी पत्तियां जो है वो पूरी ख़राब कर देता है, पूरी पत्तियों को जला देता है, भले ही उसमें किसी भी तरह से कीड़े वगैरह लगा हो, मिलीबग्स एफिड्स वगैरह लगा हो, और आप अगर इस स्प्रे करते हैं फंगिसाइड से तो वो आपके पौधे के पत्तियों को पूरी तरह से जला देगा। यूज़ कर सकते हैं आप, छाछ का, बटर मिल्क का यूज़ कर सकते हैं, कई चीज़ें हैं जिसके यूज़ कर सकते हैं आप। आप शैम्पू का भी यूज़ कर सकते हैं, नीम ऑयल के साथ शैम्पू मिला के, या detergent, liquid detergent, hand wash कुछ भी मिला के उसकी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा वुडन एश ले लिया है। उसके बाद हम इसमें मिला रहे हैं नीम की खली। ये पत्तियों के साथ साथ ये भी फंगस, एंटी फंगस का काम करेगा। ये देखिए ये जो नीम की खली है ये दानेदार है और ये जल्दी डाइल्यूट नहीं होगा, बहुत समय तक चलेगा। इसमें एनपीके की मात्रा भी है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम भी मिल जाता है, साथ में ये एंटी फंगस का भी काम करता है और ये लंबे समय तक रहेगा। कभी भी आप नीम की खली के लाइए तो उसको पाउडर मत लाइए, दानेदार लाइए और दानेदार में सूंघ के देखिए कि हाँ उसमें वास्तव में नीम की जो खुशबू है वो आ रही है। ये दानेदार होने से क्या होगा, ये लंबे समय तक घुलेगा। ये देखिए दाना जो है ये कम से कम आपको छः महीने साल भर तक के ये दाना धीरे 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 गलता रहेगा और उस साल भर तक के आपको कोई भी फंगिसाइड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये नीम की खली हमेशा दानेदार यूज़ कीजिए। हमारे पास ट्राइकोडर्मा जो एक जैविक कवक है, इसमें जो भी फंगस वगैरह लग जाता है उस उस फंगस को ये नष्ट कर देता है और नष्ट करके ये मल्टीप्लाई होके अपने सॉइल के साथ मल्टीप्लाई होके ये अच्छा गुड जो अच्छा कवक है वो तैयार करता है, बैक्टीरिया तैयार करता है और ये हमारे पौध मिट्टी को पोरस बनाता है। साथ में हमारे पास रखा हुआ है बोन मिल।
ये बोन मिल रखा हुआ है, इसके भी आप हल्का सा यूज़ कर दीजिए, चूँकि पौधे की रिपोर्ट कर रहे हैं अभी वो हैवी फ़ीड देने की आवश्यकता नहीं है। आप इसके बाद नेक्स्ट टाइम देंगे तो पंद्रह से एक महीने के बाद दीजिएगा। अभी गर्मी के सीज़न है, आपको एक महीने तक के कोई चीज़ देने की ज़रूरत नहीं है। हल्का हल्का हम दे रहे हैं, क्योंकि बोन मिल में कई पोषक तत्व मिलता है पौधे के लिए। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास ये बोन, ये नीम की खली, ट्राइकोडर्मा ये वगैरह नहीं हो तो आप इसकी यूज़ कर सकते इसमें हम थोड़ा सा यूज़ कर रहे हैं सी ग्रेनुअल्स, ये दाने दाने वाले हैं, ये भी बहुत सालों तक ये धीरे धीरे गलता रहता है। ये भी आपको महीने दो महीने तक के आपको फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं पड़ता। ये माइक्रो माइक्रो न्यूट्रिशंस हो तो समुद्री शैवालों से बनता है। इसमें कई तरह खनिज पदार्थ वगैरह पाया जाता है जो हमें पौधे के लिए बहुत ही आवश्यकता होती है। आप जब भी पौधे रिपोर्ट करें तो एक चीज़ ज़रूर उसमें ऐड कीजिएगा। देखिए ये है फुल्विक एसिड, ये थोड़ा सा मात्रा में आप पाँच ग्राम ज़रूर यूज़ कीजिएगा। ये जो हमारे जो रूट है पौधे की जो जड़ें है उसको ग्रोथ करने में बहुत अच्छा मदद करता है। फुल्विक एसिड हमेशा fulvic acid, humic acid black colour में फुल्विक एसिड को आप पाँच ग्राम यूज़ करेंगे तो आपके जो पौधे की जो जड़ है उसमें जड़ को ताकत मिल, उस ये जड़ हार्मोन्स जो रूट हार्मोन्स के नाम से इसको जाना जाता है। और देखिए जब आपके पौधे ये बाकी जो चीज़ें हैं ये मैं कब यूज़ करना है मैं वो आपसे शेयर करूँ। ये पोटास रखा है, ये कब यूज़ करना, यहाँ पे पोटास दिख रहा होगा आपको। ये बोरोन है, ये कब यूज़ करना है उससे मैं आपको चर्चा करूँगा। ये देखिए मस्टर्ड केक है, आप मस्टर्ड केक इसमें अभी यूज़ मत कीजिए, ग्राउंडनट केक का यूज़ कर सकते हैं थोड़ी मात्रा में, या इसको लिक्विड रूप में देंगे तो पौधे को अच्छा ताकत मिलता है। अब एक खली और मिलता है जिसको महुआ बोलते हैं। महुआ का जब बीजा है उससे ऑयल निकालने के बाद उससे भी उसकी भी एक खली बनती है। जो महुआ खली जो है वो सरसों खली, ग्राउंडनट खली से ज़्यादा इफेक्टिव होता है पौधे पे। अगर आपके वहाँ आसपास मिल जाता है महुआ की खली तो उसके भी पाउडर बना के आप पौधे में डाल के देखिएगा, बहुत अच्छा ग्रो करता है। और ये जो बोरन है ये आप जब पौधे में फूल और फल आने लगता है, जब आपको लगता है कि इसमें फूल आने वाला है और बहुत छोटे उसकी साइज, उसकी आकार वो बहुत छोटे लग रहा है या फल की साइज छोटा लग रहा है, तब आप बोरोन की यूज़ कीजिएगा तो आपके फ्लावर और फ्रूटिंग बहुत अच्छा आता है। पोटास भी पोटेशियम की जब कमी होती है पौधे को तब उसकी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे पास ये सीवीड की जो है लिक्विड फॉर्म में है, इसको आप दो एम एल लेके आप पौधे में भी डाल सकते हैं, प्लस इस, इसके स्प्रे भी कर सकते हैं पत्तियों पे, उससे आपके पत्तियां जो है अच्छा चमकदार होता है, पौधे भी को तुरंत ताकत मिलता है। तो ये एंजाइम के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो चलिए हमने इसकी पोटिंग मिक्स जो है ये सारी चीज़ें इसको अच्छे से मिलाइएगा। ये जब मिलाते हैं आप उसको, इसको कम से कम दो तीन बार इसको अच्छे से मिलाइएगा ताकि कोई भी जो हमने राख वगैरह का यूज़ किया है, नीम खली का यूज़ किया है, वो सारे चीज़ों में मिल जाए, सारे पदार्थ जो है एक दूसरे से अच्छे से ये मिल जाना चाहिए। और मिट्टी जब हम आप यूज़ करते हैं तो हमेशा मिट्टी को दो तीन दिन धूप में सुखा के फिर उसकी यूज़ कीजिएगा। सुखाने के बाद क्या होता है कि उसकी जो बैक्टीरिया फंगस वगैरह रहती है वो निकल जाती है। कभी भी गीला मिट्टी का यूज़ मत कीजिए। गीला मिट्टी से अच्छा है कि आप मिट्टी को अच्छे से सुखा लीजिए, सुखा के फिर उसकी पॉटिंग मिक्स तैयार कीजिए, तब आपके जो पौधे हैं वो बिल्कुल एक भी पौधा नहीं मरेगा और आपके जो पौधे की है उसकी हालत बहुत ही अच्छी होगी, बहुत ही अच्छा सर्वाइव करता है पौधा। इसमें डाल देंगे। देखिए मेरा कोई हर वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, इसलिए है कि मुझे सारे फर्टिलाइज़र और सारे विधि बनाने में थोड़ा सा ये लॉन्ग हो जाता है वीडियो। तो आप चाहे तो उसको स्किप कर करके देख सकते हैं, जहाँ तक कि आपको अच्छा लगे वहाँ तक कर सकते हैं आप लोग। इस अगर अच्छा लगता है तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको अच्छा कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आता है या आपको बुरा लगता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं भी सीखना चाहूँगा, मैं भी अपने भूल को सुधारना चाहूँगा। तो ये हमने मिट्टी तैयार कर लिया है। अब मिट्टी तैयार करने के बाद इसको, इसमें हम पॉट, कोई भी पौधा है उसको हम इसमें डाल सकते हैं। और दो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था, एक जो है ये चौक है जिसमें कैल्शियम की मात्रा मिलती है प्रचुर, एक है ये हमारे किले है, ये है इसमें आयरन की मात्रा मिल जाती है। जब आप इस तरह से तैयार कर लेते हैं पौधे लगाने के बाद, तो आप इसको जो ये चौक वगैरह है, ये दो चौक आप दो तरफ से टाइप डाल दीजिए तो छः महीने तक आपकी कैल्शियम की बिल्कुल पौधे को देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना कैल्शियम की कमी पड़ेगी। आप चाहे तो एक आध ये जो किल है इसको भी डाल दीजिए, पौधे के जो पौधे लगाने के बाद साइड से दो किल डाल के रख दीजिए, पौधे को जो है आज ये आयरन की कमी नहीं होगी। तो इस तरह से आप पोटिंग मिक्स बनाइए, इसमें पौधे लगाइए और लगा के देखिए आपके पौधे जो है अच्छा हेल्थ ये होगा और अच्छा सर्वाइव करेगा। तो ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो कि हम गमले की तैयारी समर में कैसे कर सकते हैं। धन्यवाद आप सभी को।